Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
नमस्कार, मेरा नाम पिंटू सिंह यादव है और आप देखना शुरू कर चुके हैं NewsLIVE. दोस्तों, समाजवादी पार्टी के सुप्रीमो यानी कि अखिलेश यादव ने कांग्रेस नेता Rahul GANDHI की लोकसभा सदस्यता बहाल किए जाने पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत किया है। इसके साथ ही उन्होंने सोमवार को कहा है कि उम्मीद है कि समाजवादी पार्टी के प्रमुख विधायक यानी कि Azam KHAN और उनके विधायक बेटे Abdullah Azam KHAN की भी विधानसभा की सदस्यता बहाल कर दी जाएगी। उत्तर प्रदेश विधानमंडल के मानसून सत्र में हिस्सा लेने के लिए जाते वक्त संवाददाताओं से बातचीत में अखिलेश ने Rahul GANDHI की लोकसभा सदस्यता बहाल किए जाने से जुड़े सवाल पर कहा कि सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट को बधाई, उसके इस निर्णय से लोकतंत्र और न्यायालय का भरोसा बढ़ा है। बीजेपी का काम करने का तरीका यह है कि वह लोगों की सदस्यता जो है वो कहीं ना कहीं छीन लेना चाहती है। Azam KHAN और उनके बेटे की सदस्यता जल्द हो बहाल, अखिलेश यादव। जी हां, बात करें तो समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव ने आगे कहा कि हमें उम्मीद है कि औरों की सदस्यता भी बहाल होगी। Azam KHAN और उनके बेटे और बहुत सारे लोगों की सदस्यता छीनी गई है। पूर्व मुख्यमंत्री ने इटावा से भारतीय जनता पार्टी के सांसद रामशंकर कठेरिया की तरफ इशारा करते हुए कहा कि देखते हैं कि औरों की सदस्यता छीनी जाती है या फिर नहीं छीनी जाती है। कठेरिया पर उन्होंने निशाना साध दिया। कठेरिया के सांसदों और विधायकों से जुड़े मामलों की सुनवाई करने वाली विशेष अदालत ने 2 साल की जेल की सजा सुनाई है। उन पर 2011 में बिजली आपूर्ति कंपनी के कर्मचारी के साथ मारपीट करने का आरोप था। किसी भी अपराध के लिए 2 साल या उससे ज्यादा के कारावास की सजा पाने पर निर्वाचित प्रतिनिधि को जनप्रतिनिधित्व अधिनियम यानी 1991 के तहत तत्काल अयोग्य घोषित करने का प्रावधान है। बीजेपी पर लगाया सदस्यता छीनने का भी आरोप। इससे पहले समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष ने अखिलेश यादव ट्वीट कर कहा कि बीजेपी विपक्ष के सांसदों और विधायकों की सदस्यता छीनने के षड्यंत्र करते करते अब खुद इसका शिकार हो गई है। अब देखते हैं कि वो कितनी जल्दी अपने सांसद की सदस्यता समाप्त करती है और कितनी जल्दी अन्य की सदस्यता बहाल करती है। बीजेपी के साजिश का अब पर्दाफाश हो गया है। अखिलेश यादव ने संवाददाताओं से बातचीत में प्रदेश की बीजेपी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि आज जनता रो रही है, बिजली का संकट है, किसानों का पैदावार का सही मूल्य नहीं मिल रहा है। क्या सरकार उनकी मदद करने को तैयार है? एक भी नई मंडी नहीं खुली है, जो खुली है वो भी बंद हो गई है। और ये सच है कि जिस तरीके से Rahul GANDHI को फंसाया गया और सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा संदेश देकर उनकी सदस्यता को बहाल किया, उसी को लेकर अखिलेश यादव Azam KHAN और अब्दुल्ला आजम की बात कर रहे थे। खैर, आपको क्या लगता है, क्या सच में इन लोगों को भी फंसाया जा रहा है? कमेंट बॉक्स में बताइए। धन्यवाद।